अच्छा सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना पिष्टा का नाम तो लगभग सभी लोग सुना होगा और हो सकता है कुछ लोगों ने इसका से बन ना किया हो पिष्टा एक परकार का मेवा है ड्राइफूड्स के रूप में इस्तमाल होने वाला पिष्टा ना केवल एक बहतर एशनेक है बलकि यह स्वास्त के लिए भी लाफदायक है एक ताजा अध्यन के अनुसार इसका नियमित सेवन शरीर में कार्वोहाइडरेट की मात्रा को नियांतरित रखता है और बलड सूगर लेबल घटाता है पिष्टा में संत्रिप्त वशा पली अनसाचूरेटेड वशा मोनो अनसाचूरेटेड वशा सोडियम पोटेसियम कार्वोहाइडरेड आहार फाइबर सूगर फ्रोटीन बिटामिन A केलसियम आरन बिटामिन D बिटामिन B मैगनेशियम संत्रिप्त वशा और बहुत से पोशक्तत वपाए जाते हैं यह काजू और बदाम से भी ताकतवर माना जाता है तो आईए दोस्तों जानते हैं पिष्टा से होने वाले फायदों के बारे में शरीर में कॉलेस्ट्रोल लेवल बढ़ रहा है तो आप नियमित रूप से पांच पिष्टा का सेवन करें ऐसा करने से कुछ ही दिनों में कॉलेस्ट्रोल लेवल समान हो जाता है पिष्टा के नियमित सेवन से हिर्दय से जुरी बिमारियों में लाव मिलता है पिस्ता का सेवन कैंसर को रोकता है और कैंसर सेल्स को भी खत्म करता है इसका सेवन बालो को सुंदर लंबा और मजबूत बनाता है और मधुमय के समस्या में भी लावकारी होता है इसके सेवन से हिमोगलोबीन बढ़ता है और तंत्री का तंत्र मजबूत होता है पिस्ता दिमाग को तेज करता है और बजन को घटाता है इसके सेवन से तचा संबंदित रोग खत्म हो जाते हैं यह बढ़ती उम्र को रोकता है और परतिरक्षा परनाली को मजबूत बनाता है दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो वीड जरूर कर ले धन्यवाद